हेलो फ्रेंड, आप सभी लोग स्वागत है आपके यूट्यूब चैनल माइनिंग TARGET में एक बार फिर से। आज हम माइन एक्ट 1952 को पार्ट 2 लेकर आए और इसे हम चैप्टर 2 पूरा कंप्लीट करेंगे। साथ में लास्ट में आपको एमसीक्यू देंगे। एमसीक्यू करने से क्या होता है कि जो हमने पढ़ा है ये समझ में आता है, आपको समझ में आने। और दूसरा क्या है, जितने क्वेश्चन आप सही करते हैं एमसीक्यू के उतना आपका कॉन्फिडेंस बढ़ता जाता है। और तीसरा क्या है, अगर ये एमसीक्यू आप कर लेंगे तो उसके बाद आपको माइन एक्ट पूरा कंप्लीट हो जाएगा 10 दिन में, और इसके बाद इसको आपको नहीं पढ़ना पड़ेगा, पेपर से सिर्फ आपको रिवीजन करना पड़ेगा। तो मैं ज़्यादातर कोशिश ऐसा करता हूँ वीडियो बनाने की कि आपको ज़्यादा समय बर्बाद ना हो, टॉपिक टू टॉपिक बात की जाए और जो पेपर में आता है सिर्फ उसी विषय में बात की जाए। तो फ्रेंड्स, आप बस चैनल को सब्सक्राइब करते जाइए, पूरा आपको कोर्स में फ्री में कराऊंगा। माइन एक्ट के बाद अपन माइन रूल्स और बीटीसी भी कंप्लीट करेंगे, ठीक है, और जितने भी रूल वगैरह हैं सब कंप्लीट करेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, शुरू करते हैं आज का अपना वीडियो बिना टाइम गवाए हुए। तो फ्रेंड्स, आज अपना है चैप्टर 2, ठीक है। तो इसमें सबसे पहले अपना सेक्शन 5, ठीक है, क्या है, चीफ इंस्पेक्टर एंड इंस्पेक्टर, ठीक है। The central government appoint the chief inspector by the official gazette, ठीक है। चीफ इंस्पेक्टर कौन अपॉइंट करता है, तो कौन करता है, सेंट्रल गवर्नमेंट, ठीक है। सब क्वेश्चन बनेंगे, अभी लास्ट में क्वेश्चन करेंगे, आप लोग आंसर बताइएगा, ठीक है। प्रिसाइज क्वालिफिकेशन, ठीक है, उनके क्वालिफिकेशन के आधार पर कौन अपॉइंट करता है चीफ इंस्पेक्टर को, तो central government. A person who is engage in direct और indirectly, directly in any mine और mining right in India shall not be appointed. मतलब कोई पर्सन अगर माइनिंग में डायरेक्टली या इनडायरेक्टली इन्वॉल्व है तो उसको अपन चीफ इंस्पेक्टर अपॉइंट नहीं कर सकते, ठीक है। After appointment he shall not continue, अगर उसको अपॉइंट करते हैं तो फिर वो चीफ इंस्पेक्टर नहीं रह जाएगा, ठीक है, मतलब चीफ इंस्पेक्टर की ड्यूटी नहीं कर सकता, ठीक, समझ गए आप। तो आप समझ, ये ध्यान रखिए किसको अपॉइंट कर सकते हैं। फिर अगला है district magistrate can perform duty of inspector. District magistrate inspector की ड्यूटी को भी कर सकता है, ठीक है, अगर परमिशन मिले तो। फिर chief inspector and inspector are consider as a public servant according to Indian penal code 1973, यहाँ लिखना भूल गया है, ठीक है। मतलब चीफ इंस्पेक्टर और इंस्पेक्टर को किस तरह कंसीडर करते हैं, तो पब्लिक सर्वेंट की तरह कंसीडर करते हैं। कौन से एक्ट के अनुसार, तो इंडियन पेनल कोड, अ, 1973 के अनुसार, ठीक है। तो इसको भी आप ध्यान रखेंगे, ठीक है। तो क्या होता है अपना चीफ इंस्पेक्टर और इंस्पेक्टर क्या होता है, पब्लिक सर्वेंट होता है, ठीक है। ये भी क्वेश्चन आ सकता है, जो पब्लिक के लिए काम करे, ठीक है। फिर फंक्शन ऑफ इंस्पेक्टर, इंस्पेक्टर के क्या फंक्शन है, सेक्शन 6, ठीक है। The chief inspector can authorize any inspector to perform power of chief inspector with approval of central government. मतलब चीफ इंस्पेक्टर किसी को भी इंस्पेक्टर के, चीफ इंस्पेक्टर के तौर पे अपनी पावर दे सकता है, ठीक है। किसी भी इंस्पेक्टर को चीफ इंस्पेक्टर की पावर दे सकता है, ठीक है, जो कि किसके द्वारा अप्रूवल लेना पड़ेगा उसको, सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा, ठीक है। और अगर वो एलिजिबल है, मतलब उसके पास वो क्वालिफिकेशन है, तो चीफ इंस्पेक्टर किसी भी इंस्पेक्टर को अपनी पावर दे सकता है, ठीक है, समझ गए आप लोग। The chief inspector can restricted और prohibit any inspector to use this power, ठीक है। चीफ इंस्पेक्टर रोक लगा सकता है किसी भी इंस्पेक्टर को, ठीक है, वो अपनी पावर को यूज करने के लिए, ठीक। The chief inspector shall declare the local area और group mine be under the inspector who shall exercise their power, ठीक है। मतलब जो भी लोकल एरिया है, ठीक है, तो किसके अंडर में दे सकता है, इंस्पेक्टर के अंडर में दे सकता है, ठीक है, कि वो अपनी शक्तियों को यूज करके वहाँ पे काम कर सके, ठीक। तो ये कंप्लीट होता है अपना सेक्शन सिक्स। अब सेक्शन सेवन देखते हैं, power of inspector of mines, ठीक है। तो पहला है the chief inspector and inspector, क्या क्या रहेगा चीफ इंस्पेक्टर और इंस्पेक्टर के पास क्या क्या पावर है, ठीक है, इसके बारे में बात करते हैं, क्या क्या उनकी पावर है, क्या क्या शक्तियाँ हैं। तो पहला, make examination inquiry against order made for a mine, it shall be done according to the act rule और रेगुलेशन। मतलब वो जांच करेगा माइंस में, किसके अनुसार करेगा, एक्ट रूल और एक्ट रूल और बाई लॉ के अनुसार क्वेश्चन बन सकता है, ठीक है, इंक्वायरी कर सकता है, ठीक है, किसके अनुसार करेगा, तो एक्ट रेगुलेशन और रूल और बाई लॉ के अनुसार जांच कर सकता है, ठीक है, जो भी उसको सही नहीं लगेगा। दूसरा, enter inspect and examine any mine day और नाइट, मतलब किसी भी माइन का एग्जामिनेशन कर सकता है दिन रात कभी भी एनी टाइम, ठीक है, जब उसका मन सक मन करे, ठीक है। और but they should not perform such inspection unreasonably due to which working of mine get, मतलब बिना रीजन के ऐसा काम नहीं करे जिससे माइन के काम में कोई भी बाधा आए, ठीक है, मतलब ऐसा इंस्पेक्शन नहीं करे कि माइन के काम में कोई बाधा आए, ठीक है, इसका इस चीज़ का ध्यान रखेगा, ठीक है। बाकी दिन रात कभी भी इंस्पेक्शन कर सकता है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। फिर examine and make inquiry about the condition, मतलब किस विषय में एग्जामिन करेगा, ठीक है, क्या कंडीशन, ठीक है, तो वेंटिलेशन की जांच करेगा, सुफिशिएंट बाई लॉ, मतलब बाई लॉ का वहाँ पे लागू है कि नहीं, ठीक है, matter related to health safety, worker की हेल्थ सेफ्टी से ज़रूरी चीज़ों के ऊपर, ठीक है, एग्जामिन करेगा। They take a statement any person with a mine boundary, मतलब वो किसी से भी कुछ भी पूछ सकता है, ठीक है, किसी भी बारे में, ठीक है, जो भी उसको सही नहीं लग रहा है, ठीक है। फिर exercise this power है prescribed by the central government, ये जो पावर देती है उसको कौन देता है, सेंट्रल गवर्नमेंट के अनुसार रहेगा, ठीक है। अगला पॉइंट है, in the above sub section person shall be force to answer any question और मेक अ स्टेटमेंट, मतलब किसी भी पर्सन को दबाव नहीं डालेगा अगर वो नहीं चाहता है किसी चीज़ का जवाब देना, ठीक है, कि दो ही। If chief inspector और inspector have reason any result inspection examine inquiry date option under the the act is done, ठीक है, then they can search any place and take possession of any material और any plan section register record and warrant under section 94, इसको भी याद, और कोड ऑफ क्रिमिनल प्रोसीजर 1973 जो कि मैंने ऊपर बात किया था, ठीक है। मतलब उसको कोई भी चीज़ें अगर सही नहीं लगती है, ठीक है, एग्जामिन के दौरान, ठीक है, कोई से भी जगह में सर्च करता है, ठीक है, और सही से उसको नहीं लगता कि रूल रेगुलेशन का पालन हो रहा है, ठीक है, इससे तो अपना code of code of criminal procedure 1973 के अनुसार, ठीक है, और अपना जो सेक्शन 94 है उसके अनुसार एक वारंट जारी कर सकता है, ठीक है, किसके खिलाफ, जो भी अपना माइंस का ऑनर और एजेंट रहेगा उसके खिलाफ क्या जारी करेगा, एक वारंट जारी करेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं।
सिक्स सेवन हो गया, सेक्शन एट में आते हैं। Section eight, power of special officer to enter measure etcetera, ठीक है। Any person in the service of central government duly authorise by chief inspector और इंस्पेक्टर फॉर सर्वेइंग लेवलिंग, मतलब कोई पर्सन, ठीक है, जो कि सेंट्रल गवर्नमेंट की सर्विस में हो, ठीक है, जिसको चीफ इंस्पेक्टर और इंस्पेक्टर ने ऑथराइज किया हो, ठीक है, किसके लिए, सर्वेइंग, लेवलिंग और मेजरिंग एनी माइन, ठीक है, मतलब ये काम करने जाना है उसको खदान में, ठीक है, सर्वेइंग का, लेवलिंग का और मेजरिंग करने का, तो तीन दिन पहले नोटिस देगा, ठीक है, मैनेजर को, ठीक है, किसको देगा, मैनेजर को, खदान में जाने के पहले तीन दिन पहले नोटिस देगा मैनेजर को, ठीक है, कि ये खदान में इंस्पेक्शन करने आ रहे हैं, सर्वेइंग, लेवलिंग और मेजरिंग का काम करने आ रहे हैं, ठीक है, समझ गए आप लोग। तो कितने दिन पहले देगा, तीन दिन पहले देगा, ठीक है, किसको देगा, तो मैनेजर को देगा, ठीक है, कौन देगा, चीफ इंस्पेक्टर और इंस्पेक्टर, ठीक है, कोई भी पर्सन जा सकता है जो कि सेंट्रल गवर्नमेंट की नौकरी में हो, ठीक है, इंस्पेक्शन करने। अगला, इफ चीफ इंस्पेक्टर, अगला अपना आते हैं, इफ चीफ इंस्पेक्टर और inspector consider any emergency exist they may authorise any person to enter the mine without giving any, अगर कोई इमरजेंसी आ जाती है, ठीक है, तो परमिशन लेने की जरूरत नहीं है, चीफ इंस्पेक्टर किसी भी पर्सन को भेज सकता है अंदर, ठीक है, माइंस के अंदर, अगर कोई इमरजेंसी कंडीशन है, ठीक है, तो उस कंडीशन में अपने को नोटिस वोटिस नहीं देना है, ठीक है, तो ये भी एक क्वेश्चन बन सकता है इमरजेंसी कंडीशन में, ठीक, ये अपना हो गया सेक्शन एट। आगे अपना आते हैं सेक्शन नाइन, ठीक है फ्रेंड्स, क्या है, facility to be offered to inspector, मतलब इंस्पेक्टर को क्या क्या फैसिलिटी प्रोवाइड की जाएगी, क्या क्या सुविधा है, ठीक है। तो every owner, agent and manager of mine shall provide facility for making entry, inspection, survey, measurement, examine और इंक्वायरी, ठीक है, मतलब जो भी पर्सन आ रहा है जांच करने, इंस्पेक्टर आ रहा है जांच करने, तो उसको ओनर, एजेंट और मैनेजर की जिम्मेदारी रहेगी कि प्रॉपर क्या करा जाए, मतलब उसके एंट्री का, इंस्पेक्शन का, सर्वेइंग का, मेजरमेंट का और एग्जामिन इंक्वायरी का ध्यान रखा जाए, ठीक है, मतलब ये सब काम वो आराम से कर सके, ठीक है, जब भी क्या ये सब फैसिलिटी उसको प्रोवाइड की जाएगी, जो भी इंस्पेक्टर क्या करने आएगा, जांच करने आएगा, ठीक है, माइंस में, तो किसकी जिम्मेदारी रहेगी, ओनर, एजेंट और मैनेजर की, ठीक है, क्या क्या फैसिलिटी देगा, तो अंदर जाने का जो भी उसको आराम से सुविधाजनक जाए, ठीक है, इंस्पेक्शन आराम से करे, सर्वे करे, मेजरमेंट करे, एग्जामिन करे और इंक्वायरी करे, ठीक है। ये अपना नाइन, सेक्शन नाइन ए पूछ सकता है, सेक्शन नाइन और सेक्शन नाइन ए क्या है, ठीक है, तो याद रखिएगा। Facility to be provide for the occupational health and survey, ठीक है, क्या क्या फैसिलिटी प्रोवाइड की जाएगी, सुविधाएँ, ठीक है, जो भी हेल्थ सर्वे करने आएगा, ठीक है। तो जो चीफ इंस्पेक्टर और इंस्पेक्टर और any other officer authorise by chief inspector behalf may at the time during the normal working hour of the mine day or night have giving notice to manager to mine undertake safety and occupational health survey in a mine. मतलब ये है कि अपना जो भी ड्यूटी पीरियड का समय रहेगा, चाहे वो दिन हो चाहे रात हो, ठीक है, तो चीफ इंस्पेक्टर और इंस्पेक्टर किसी को भी ऑथराइज कर सकता है, ठीक है, उसके बिहाफ में, ठीक है, और मैनेजर को नोटिस देगा, ठीक, कि वो वो जाँच करने आ रहा है, ठीक है, सेफ्टी और ऑक्यूपेशनल हेल्थ से, ठीक है, हेल्थ का सर्वे करने आ रहा है, ठीक है। तो कभी भी जा सकता है, डे और नाइट कभी, पर वो ध्यान रखे कब रहेगा, वो वर्किंग आवर रहेगा, ठीक है, बिना वर्किंग आवर नहीं जाएगा, ठीक है, मतलब काम के दौरान ही जाना है, ठीक है, और डे नाइट कभी भी, ठीक है। फिर अगला अपना द ऑनर एजेंट और manager shall provide all necessary facility. क्या क्या ऑनर एजेंट जो एकदम कंपलसरी सुविधाएँ प्रोवाइड करना, जो भी आएगा जाँच करना है, ठीक है। क्या क्या है, एग्जामिनेशन की फैसिलिटी प्रोवाइड करेगा, टेस्टिंग प्लांट एंड मशीनरी की, ठीक है, कलेक्शन ऑफ सैंपल, ठीक है, ये सब प्रोवाइड करेगा। Other day related survey and transport जो भी रहेगा। फिर examine any person employ in mine choose for the survey, ठीक है, मतलब किसी भी पर्सन को वो चूज कर सकता है, ठीक है, सर्वे करने के लिए, ठीक है, माइंस के अंदर। तो ये सब सुविधाएँ प्रोवाइड कराएगा ओनर एजेंट और मैनेजर। और मैनेजर और एंड मैनेजर ध्यान रखिए कहाँ कहाँ पे आ रहा है, ठीक है। जैसे यहाँ पे एंड मैनेजर था, ओनर एजेंट एंड मैनेजर, यहाँ पे और मैनेजर, ठीक है, हेल्थ एंड सर्वे वाले में, ठीक है। नॉर्मल अगर इंस्पेक्टर आएगा जाँच करने तो वहाँ पे एंड मैनेजर, ठीक। A person who is chosen for examination of safety occupational health survey shall be present himself for examination. He shall provide necessary information regarding to his work and health and connection with the, कोई जरूरी नहीं है। The time spent by the person in examination for purpose of survey shall be counted as a working time. मतलब जो भी वो इंस्पेक्शन करेगा, ठीक है, जो भी पर्सन एग्जामिनेशन करने आएगा तो वो कि-, वो उसका उस समय किस पे कंसीडर किया जाएगा, वर्किंग टाइम में, मतलब वो ड्यूटी ही कर रहा है, ठीक है। Over time shall be paid at the ordinary rate. अगर वो ज़्यादा काम करता है, ठीक है, मतलब सर एग्जामिनेशन करते करते अगर आठ घंटे से ज़्यादा हो जाता है तो उसको क्या दिया जाएगा, ओवर टाइम दिया जाएगा, जो कि क्या रहेगा, ऑर्डिनरी रेट ऑफ वेजेस रहेगा, ठीक है, जितना रेट चलता है, ठीक है, उसी हिसाब से, समझ गए आप लोग। बाकी उसको वर्किंग आवर में करेगा तो कोई भी ओवर टाइम नहीं दिया जाएगा, ठीक है, वर्किंग आवर के बाद अगर करेगा तो उसको ओवर टाइम दिया जाएगा, इसका कहने का मतलब ये है। फिर ऑर्डिनरी रेट ऑफ वेजेस क्या होता है इसके बारे में देखिए आ सकता है। तो ये होता है आपका ऑर्डिनरी रेट ऑफ वेजेस होता है आपका वेजेस जो भी रहेगा, फिर डीए रहेगा, फिर अंडरग्राउंड अलाउंसेस जो भी मिलता है, ठीक है, फिर कंपनसेशन इन इन केस, ठीक है, पैसा, तो इसी को कहते हैं ऑर्डिनरी रेट ऑफ वेजेस, ठीक है। अपना जो बेसिक सैलरी रहेगा, साथ में डीए रहेगा, साथ में अंडरग्राउंड अलाउंसेस अलग होता है जो भी अंडरग्राउंड व्यक्ति काम करता है, ठीक है, तो इसी को क्या कहते हैं, ऑर्डिनरी रेट ऑफ वेजेस, तो ये भी याद रखेंगे। फिर अपना है compensation can in the form of food grain, edible oil, but this thing are not included in the bonus और एनी कंपनसेशन, ठीक है। Compensation shall be given in the form of food grain, मतलब खाने और तेल वगैरह दिया जाएगा, पर इसको बोनस के तौर पर नहीं कंसीडर किया जाएगा, ठीक है। तो जो भी ए, अपना आएगा उसको क्या क्या जो भी अपने वर्कर हैं उनको क्या क्या सुविधाएँ दी जाएगी इसके बारे में देखिए, ठीक है। पहला उसको फ्री कमरा दिया जाएगा, फ्री कॉल भी देंगे, मेडिकल फैसिलिटी देंगे, देते हैं, अगर बीमार हो जाता है देंगे, ठीक है, केरोसिन ऑयल देंगे, अब तो बंद हो गया है, ठीक है, बास्केट देंगे, टूल देंगे, यूनिफॉर्म देंगे, ठीक है। तो ये सब सुविधाएँ देनी है, ठीक है, जो भी अपने माइंस में वर्कर रहेंगे उनको, ठीक है, और उनको पेमेंट देना है ऑर्डिनरी रेट ऑफ वेजेस के हिसाब से, T A D underground allowances, तो ये सब याद रखिएगा, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं।
क्या है, हाँ, any person who on examination is found medically unfit to discharge duty, अगर किसी भी पर्सन को मेडिकली अनफिट पाया जाता है जांच के दौरान, ठीक है, तो उसको क्या करेंगे, तुरंत ड्यूटी डिस्चार्ज कर देंगे। Which have discharge in a mine immediately, मतलब इमीडिएटली उसको क्या कर देंगे, डिस्चार्ज कर देंगे, ठीक है, कि ड्यूटी से मुक्त कर देंगे कि अब आप जाओ जांच वगैरह कराओ। Before such person shall undergo medical treatment the cost, मतलब जो भी उसकी जांच वगैरह होगी उसका पैसा कौन देगा, तो ऑनर, एजेंट और मैनेजर देंगे, याद रखेंगे, ठीक है। विथ फुल वेजेस ड्यूरिंग पीरियड, मतलब उसकी बीमारी के जांच के दौरान, जो भी इलाज के दौरान, ठीक है, उसकी पेमेंट रहेगी वो क्या दी जाएगी, उसको फुल दी जाएगी, जितनी भी उसकी पेमेंट रहेगी, ठीक है, समझ गए। चार पांच क्वेश्चन यहाँ से बन गया, ठीक है। Owner, agent, manager, payment full देना है, ठीक है, अगर अनफिट है तो इमीडिएटली उसको डिस्चार्ज कर देना है, ठीक है। और अब आगे बढ़ते हैं। If a person found in medically unfit after the treatment, अगर ट्रीटमेंट के बाद भी वो अनफिट है, ठीक नहीं होता है, तो ऑनर, एजेंट और manager shall provide an alternative employment, मतलब ऑनर, एजेंट मैनेजर उसको कोई दूसरा काम दे देगा, ठीक है, उस, उस, उस काम से हटा देगा, ठीक है। In a mine for which is जिसके लिए वो मेडिकली फिट हो, ठीक है, पहले अंडरग्राउंड में करता था, बाहर बैठा देगा, ठीक है, कि आप कागज़ वगैरह लिखिए या फिर फॉर्म वगैरह भरिए, समझ गए, ये नहीं कि उसको हटा देगा। If there, if there no such alternative employment available immediately then shall he paid the disability, अगर कोई दूसरा काम तुरंत अवेलेबल नहीं है उसके लायक, तो उसको क्या दिया जाएगा, डिसेबिलिटी अलाउंसेस दिया जाएगा, मतलब अपना जो भी विकलांग वगैरह का जो भी डिसेबिलिटी अलाउंसेस के आधार पर उसको पैसा दिया जाएगा, ये ध्यान रखें, ठीक है, अगर तुरंत उसके लिए कोई काम नहीं मिलता है तो। फिर a person decided to leave his employment, अगर पर्सन डिसाइड करता है कि वो अपनी जॉब छोड़ रहा है, तो ऑनर, एजेंट और manager shall him lump sum money under the disability, मतलब डिसेबिलिटी के आधार पर उसको क्या देगा, लंप सम मनी देगा, मतलब उसको जो होता है पेंशन वगैरह देगा, ठीक है, डिसेबिलिटी के अनुसार में, अगर वो क्या चाहता है कि वो अपना काम छोड़ रहा है, ठीक है। द रेट ऑफ, सभी क्वेश्चन है, the rate shall be determined according to the monthly wages of employ, ठीक है, rate and nature of disability and other factor related to it, मतलब जो भी अपना पैसा दिया जाएगा तो डेली बेसिस के हिसाब से ही दिया जाएगा, ठीक है, जितना भी उसका पेमेंट बनता है बेसिक, ठीक है, उसमें बस अपना अंडरग्राउंड अलाउंसेस वगैरह हटा देंगे, समझ गए आप लोग। तो यही क्वेश्चन आते हैं सब। अब अपना दो और बचा है फिर एमसीक्यू है, ठीक है, दस और ग्यारह, फिर चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा। सेक्रेटरी ऑफ इंफॉर्मेशन ऑब्टेन, ठीक है, सीक्रेसी ऑफ इंफॉर्मेशन ऑब्टेन, चलिए इसके बारे में देखते हैं। All copy of extract from register और record during the inspection shall be regarding to confidential unless chief inspector consider disclosure necessary, मतलब जो भी जांच के दौरान रजिस्टर किया गया है, रिकॉर्ड किया गया, उसको क्या करेंगे, कॉन्फिडेंटल रखेंगे, मतलब किसी के सामने उसको गुप्त रखेंगे, ठीक है, किसी के सामने खोलेंगे नहीं, ठीक है, जब तक कि चीफ इंस्पेक्टर को ना लगे कि वो चीज़ें बतानी जरूरी है, ठीक है।
समझ गए, हेल्थ सेफ्टी और welfare person employ in a mine, ठीक है। और देखिए chief inspector consider disclosure necessary to ensure health safety और welfare of any person employ, मतलब जब तक चीफ इंस्पेक्टर को नेसेसरी ना लगे कि चीज़ें बताना जरूरी है, ठीक है, तब तक नहीं बताएंगे, ठीक है। क्या रखेंगे उसको, कॉन्फिडेंटल रखेंगे। फिर रखना है disclosure of any such information not apply, ठीक है, मतलब जो अपना डिस्क्लोजर करने को बोल रहा है कि इसको कॉन्फिडेंटल रखना है, पर ये किस कंडीशन में अप्लाई नहीं है आपको बताना ही पड़े। अगर मान लीजिए मामला कोर्ट में है तो बताना पड़ेगा, ठीक है, कमेटी के सामने बताना पड़ेगा, ठीक है, ऑफिसर सुपीरियर रहेगा को ऑनर एजेंट और मैनेजर को बताना जरूरी है, ठीक है, इनके लिए कॉन्फिडेंटल नहीं है। कमिश्नर फॉर वर्कमैन कंपनसेशन बताना पड़ेगा, आईबीएम कंट्रोल को बताना, ट्रेड यूनियन को भी बताना पड़ेगा, सच अदर ऑफिसर जो भी इसके बिहाफ में हो, सेंट्रल गवर्नमेंट जिसको ऑथराइज करे, तो उनको छोड़ के बाकी अपने क्या रखना, कॉन्फिडेंटल रखना, ठीक है। मान लो कोर्ट में ही केस रख चल रहा है तो वहाँ तो बताना ही पड़ेगा, वहाँ कॉन्फिडेंटल नहीं रख सकते। अब if chief inspector, if chief inspector disclosure any such information without permission of central government, मतलब बिना सेंट्रल गवर्नमेंट की परमिशन लिए और ये सभी इन्फॉर्मेशन को डिस्क्लोज कर देता है, बता देता है, ठीक है, तो सेल बी पनिश, उसको सजा दी जाएगी। कितनी दी जाएगी याद रखेंगे, वन ईयर और फाइन, ठीक है। देखिए shall be punishable with imprisonment for one term of one year और फाइन बोथ, ठीक है, या तो एक साल की सजा या तो फाइन, या तो दोनों, एक साल की सजा भी और फाइन भी, ठीक है, तो ये भी याद रखेंगे। No court shall be proceed trial any options under section extension the permission by the central government, जरूरी नहीं। अब आते हैं अपना रेगुलेशन ग्यारह, सर्टिफाइड सर्जन, जो कि जरूरी है। The central government appoint the qualified medical protector, तो यार क्वेश्चन बनेगा क्वालिफाइड मेडिकल प्रोटेक्टर कौन अपॉइंट करता है, तो सेंट्रल गवर्नमेंट पहला। Medical protector can authorise any other person to exercise his power by the approval by central government, ठीक है, ये जरूरी नहीं है। फिर no person shall be appointed और authorise exercise the power of certified surgeon who is owner agent और मैनेजर और एंगेज इन बिजनेस ऑफ मशीनरी, मतलब no person shall be appointed और ऑथराइज एक्सरसाइज पावर ऑफ सर्टिफाइड, मतलब ऐसे पर्सन को सर्टिफाइड सर्जन के तौर पे पावर नहीं दी जा सकती जो कि क्या है अपना माइंस का ओनर एजेंट और मैनेजर है, और या फिर वो माइन के किसी भी बिजनेस में इन्वॉल्व हो जैसे मशीनरी वगैरह में, ठीक है, तो उसको ये पावर नहीं दी जा सकती, ठीक है। शैल बी अपॉइंटेड है ऑथराइज एक्सरसाइज पावर, ठीक है। तो याद रखेंगे एक क्वेश्चन है कि सर्टिफाइड सर्जन कौन है, लाइक क्वालिफाइड मेडिकल प्रेडिक्टर, ठीक है, कौन अपॉइंट करता है, सेंट्रल गवर्नमेंट। तो ये अपना होता है आज चैप्टर टू कंप्लीट। अब इसके देखते हैं कुछ एमसीक्यू। अच्छा थोड़ा छूट गया, ड्यूटी ऑफ सर्टिफाइड सर्जन देखिए, examination of person engage in mine in dangerous occupation, ठीक है, क्या क्या ड्यूटी रहेगी, तो इंगेज इन माइन, इंगेज मतलब अगर माइन में कोई खतरा हो जाता है, ठीक है, किसी को चोट वगैरह लग जाती है तो उसका एग्जामिनेशन करेगा, ठीक है। Medical supervision in the mine in the case of illness, अगर कोई बीमार है तो उस कंडीशन में भी जांच करेगा, तो यही ड्यूटी होती है सर्टिफाइड सर्जन की, ठीक है, इसके अलावा कोई काम नहीं। अब क्वेश्चन आते देखते किसके कितने सही रहते हैं। पहला क्वेश्चन है who appoint the chief inspector, chief inspector कौन अपॉइंट करता है, तो आप लोग जान गए मैं आंसर बता दे रहा है सेंट्रल गवर्नमेंट। राइट आंसर है ये। Who appoint the inspector of mines? Inspector of mines को कौन अपॉइंट करता है? इसका राइट आंसर बताइए, ठीक है, कमेंट में बताइएगा एक दो क्वेश्चन। फिर according to which of the criminal code chief inspector and inspector exercise power, अभी बताया था मैंने code of criminal procedure 1973, nine right answer क्या है? ए। ठीक है, एक दो चार का मैं ना बताऊंगा, वो आप कमेंट में बताइएगा तो मेरे को लगेगा आपका भी इंटरेस्ट आ रहा है। वैसे सभी बन जाएंगे जिस हिसाब से हमने अभी क्लास की है तुरंत तुरंत। फिर how many days before inspection of mine chief inspector inspector, अभी मैंने बताया था कि इंस्पेक्शन करने कितने दिन पहले नोटिस देगा, तो राइट आंसर क्या होगा अपना बताइए, थ्री डेज। फिर notice of appointment of chief inspector inspector is given, ठीक है, मतलब चीफ इंस्पेक्टर और इंस्पेक्टर का जो अपॉइंटमेंट है उसका नोटिस, ठीक है, तो किसको देना है राइट आंसर बताइए। गेज नोटिस स्टेट गवर्नमेंट तो कभी करती नहीं है, कौन करता है? सेंट्रल गवर्नमेंट। तो राइट आंसर क्या है? बी। ठीक है, डीजीएमएस तो देता नहीं है। फिर छठवा है according to to which rate of payment over time work is done during the safety, अभी मैंने बताया था उसको ओवर टाइम किस बेसिस में दिया जाएगा, ठीक है, तो अभी मैंने बताया था किस बेसिस में दिया जाएगा, बताइए कमेंट में। तो राइट आंसर क्या होगा? ऑर्डिनरी रेट ऑफ वेजेस के अनुसार। What wages must be given to unfit person during treatment, treatment के अनुसार अनफिट पर्सन को, ठीक है, किस अनुसार वेजेस दिया जाए अगर कोई अनफिट है ट्रीटमेंट के दौरान पाया है ना, अनफिट है और ट्रीटमेंट के दौरान उसको वेजेस किसके अनुसार दिया जाएगा, ठीक है, तो इसका आंसर बताइए, तो उसको क्या दिया जाएगा? मैंने बताया था फुल पेमेंट दी जाएगी, ठीक है, ट्रीटमेंट के दौरान। फिर आठवां, if if any unfit person not provide by the alternative job, अगर किसी पर्सन को अल्टरनेटिव जॉब नहीं दे सकते, वो अनफिट है, तो owner arrangement do the payment according to, तो ओनर अरेंजमेंट उसको पेमेंट किस अनुसार देगा? मैंने अभी बताया था, राइट आंसर क्या है? डी, डिसेबिलिटी लाइसेंस, ठीक है। Who appoint the certified surgeon, certified surgeon कौन अपॉइंट करता है? अभी मैंने तीन बार बताया था, कौन करता है? राइट आंसर क्या है? Central government. फिर which of the following person can not appoint chief, किसको चीफ इंस्पेक्टर नहीं अपॉइंट कर सकते हैं? शुरू में ही बताया था, जो डायरेक्टली माइन के उसमें इंगेज उसको नहीं कर सकते, इनडायरेक्टली इन्वॉल्व उसको भी नहीं कर सकते हैं, इंगेज इन माइन राइट उसको भी नहीं, तो क्या होगा अपना right answer all of this, ठीक है, किसी को भी अपॉइंट नहीं कर सकते, ठीक है, चीफ इंस्पेक्टर। फिर अपना इलेवन नंबर क्वेश्चन में आ जाते हैं, the chief inspector Authorize any inspector to perform the power chief inspector, ये तो मैंने बता दिया। The chief inspector authorize any inspector perform power of chief inspector with the approval by, किससे अप्रूवल रहेगा? तो अपना राइट आंसर क्या है, सब बताओ, central government. Who can restricted और prohibited any inspector for using his power, कौन रिस्ट्रिक्टेड कर सकता है, को अपनी पावर को यूज नहीं कर सकता है, अभी बताया था मैंने, कौन, चीफ इंस्पेक्टर, डी। फिर which of the following are not a power of chief inspector, इसमें से कौन सा पावर नहीं है चीफ इंस्पेक्टर और इंस्पेक्टर के पास? तो make examination inquiry against mine ये कर सकता है, इंस्पेक्ट कर सकता है माइन को, कभी भी जाके इंस्पेक्शन कर सकते हैं, examine make inquiry about the condition of mine, पर मेक इंस्पेक्शन मतलब बिना रीजन का इंस्पेक्शन कर सकता है नहीं, तो राइट आंसर क्या है अपना डी। ठीक है फ्रेंड्स, आगे आते हैं अब तेरह नंबर क्वेश्चन को ही समझाते भी चल रहा हूँ, बड़ा मेहनत लग रहा है। Which of the following are not a power of chief inspector, इसमें से कौन सा पावर नहीं चीफ इंस्पेक्टर और इंस्पेक्टर का, ठीक है, तो आप बताएँगे, मैंने बता दिया तो बता दिया। Forty number, which of the following condition are not necessary to examination by the inspector while doing inquiry, ठीक है, तो क्या कंडीशन नेसेसरी है इंक्वायरी के दौरान, कौन सी कंडीशन नेसेसरी नहीं है, ठीक है, तो किसी भी पर्सन के स्टेटमेंट ले सकता है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, बाई लॉ के अनुसार करेगा, ठीक है, make related health safety welfare, ठीक है, पर सरफेस टोपोग्राफी है तो कहीं पे नहीं है, तो राइट आंसर क्या है, डी। फिर which of following is not true during inquiry perform by inspector, which of the following not true during inquiry perform, कौन सी स्टेटमेंट सही नहीं है, ठीक है, ड्यूरिंग इंस्पेक्शन के दौरान जो भी इंस्पेक्टर अपनी ड्यूटी करता है, तो कौन सा स्टेटमेंट सही नहीं है। Can take statement यानी किसी पर्सन के स्टेटमेंट ले सकता है, सही है, ठीक है, जब एग्जामिनेशन करेंगे। Examine the condition of safety worker, ठीक है, सेफ्टी से संबंधित वर्कर की जाँच करेंगे। Exercise the power of side by central government, ठीक है, सेंट्रल गवर्नमेंट द्वारा पावर जो दी गई उसके अनुसार करेगा, पर ये नहीं है। Force to person to make statement, मतलब किसी पर्सन को दबाव नहीं बना सकता, ठीक है, स्टेटमेंट देने को, तो राइट आंसर क्या है, बी। अगला sixty, if any offence is found to done by the mine under act then warrant can be issue against in the under section 94, अभी बताया था, ठीक है, मतलब warrant can be issue against the under section 90, मतलब अगर क्या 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 जाता है, अगर कोई भी जाँच के दौरान मतलब सही नहीं पाया जाता, ठीक है, तो अपना चीफ इंस्पेक्टर और इंस्पेक्टर उसके खिलाफ वारंट जारी करता है सेक्शन 94 के अनुसार, तो कौन से क्रिमिनल प्रोसीजर के अनुसार जारी करेगा, तो हमने बताया था राइट आंसर क्या है, C, code of criminal procedure 1973। Any person authorise by chief inspector for days shall begin three notice, मतलब तीन दिन पहले नोटिस देगा, ठीक है, मैनेजर को, कौन, चीफ इंस्पेक्टर, ठीक है, किसी पर्सन को अपॉइंट करता है माइंस में, किस लिए, किस लिए अपॉइंट करता है, तीन दिन पहले नोटिस देगा। मैंने बताया था सर्वेइंग के लिए, लेवलिंग के लिए, मेजरिंग ऑफ एनी माइन, तो राइट आंसर क्या होगा, डी, ऑल ऑफ दिस। ठीक, अब आगे आते हैं अठारह पे। अठारह क्या है भैया, any person Authorize by chief inspector for surveying levelling measuring mine shall be in the service of, ठीक है, तो कौन सी सर्विस में होना चाहिए वो, तो मैं बताया तो सेंट्रल गवर्नमेंट की सर्विस में होना चाहिए, जिसको भी चीफ इंस्पेक्टर ने अपॉइंट किया है सर्वेइंग लेवलिंग और मेजरिंग के काम के लिए। Under the condition of chief inspector does not require to give notice the manager for entering into a mine, मतलब किस कंडीशन में चीफ इंस्पेक्टर नोटिस नहीं देगा मैनेजर को माइन में इंटर करने के पहले, तो किस कंडीशन में बताया था मैंने, अगर कोई भी क्या पड़ जाए, इमरजेंसी पड़ जाए, तो राइट आंसर है। Which of the following facility are not necessary to provide owner agent manager to mine to person making inquiry, कौन सी फैसिलिटी नेसेसरी नहीं जो भी पर्सन अगर इंक्वायरी गया, करने गया है तो उसको प्रोवाइड कराना, तो ये सब तो कराएगा। A B C, right answer क्या है, डी, फूड नहीं देगा, फूड का कहीं पे जिक्र नहीं। ठीक है भैया लोग आगे देखते हैं। ट्वेंटी वन क्या है अपना, which of the following facility are not to be provide owner agent manager mine in inquiry officer. Inquiry officer जो आएगा उसको कौन सी फैसिलिटी अपनी क्या है प्रोवाइड की जाएगी, ठीक है, इंक्वायरी ऑफिसर को, तो एग्जामिनेशन फैसिलिटी, टेस्टिंग मशीनरी सब बताएँ, कलेक्शन सैंपल की, तो राइट आंसर क्या है, ऑल ऑफ दिस। अगला अपना the time of spend by the person in examination for the purpose of survey shall be count as, ठीक है, सर्वे के दौरान जो भी उसने टाइम स्पेंड किया है माइन के अंदर, तो वो समय को किस किस पे काउंट किया जाएगा, एब्सेंट टाइम कभी नहीं, ओवर टाइम कभी नहीं, किस पे टाइम, वर्किंग टाइम के अनुसार बताया था ना। फिर what should be the rate of wages person examination, मतलब उसका रेट ऑफ वेजेस क्या रहेगा जो भी पर्सन इन सर्वे काम करने आएगा, ठीक है, बेसिक वेजेस रहेगा, डियर अलाउंसेस रहेगा, compensation wages, ordinary rate of wages, तो राइट आंसर क्या है, ऑर्डिनरी रेट ऑफ वेजेस के अनुसार उसे पैसा दिया जाएगा। Which of the following collective constitution ordinary rate of wages, ठीक है, तो मैंने बताया था क्या क्या ऑर्डिनरी रेट ऑफ वेजेस किससे कहते हैं, तो उसमें क्या रहेगा अपना बेसिक रहेगा, डीए रहेगा, अंडरग्राउंड अलाउंसेस रहेगा, कंपनसेशन इन एस के, राइट आंसर क्या है, D, all of this. Who will be the bear the cost of treatment if any person found medically, अगर कोई भी मेडिकली अनफिट पर्सन तो उसका इलाज का पूरा पैसा कौन देगा, तो मैंने बताया था ओनर, एजेंट और मैनेजर, राइट आंसर क्या है, D. On which of the following rate of disability compensation not decided, ठीक है, रेट ऑफ डिसेबिलिटी कंपनसेशन किस आधार पर डिसाइड नहीं किया जाएगा, ठीक है, तो नेचर ऑफ डिसेबिलिटी, ठीक है, अंडरग्राउंड अलाउंसेस, ठीक है, मंथली वेजेस ऑफ एम्प्लॉय वो तो देर सही रहेगा, किस प्रकार से उसकी डिसेबिलिटी, ठीक है, अदर फैक्टर रिलेटेड डिसेबिलिटी, ठीक है, अंडरग्राउंड सर्विसेज की कहीं बात ही नहीं आई, राइट आंसर क्या है, डी। ठीक है फ्रेंड्स, बाकी आप क्वेश्चन देख लीजिए अगर कोई समझ में नहीं आ रहा है, इतना तो हमें समझा ही दिया।
एक और डिस्कस करते हैं, जैसे chief inspector can disclose any confidential document, कोई भी कॉन्फिडेंशियल डॉक्यूमेंट किसके सामने चीफ इंस्पेक्टर डिस्क्लोज कर सकता है, ठीक है। मैंने बताया था कोर्ट के सामने, ठीक है, कोर्ट के सामने कोई भी ऑनर एजेंट मैनेजर, ठीक है। तो राइट आंसर क्या है, all of this. If unfit person decide to his twenty eight, देखिए employment owner agent gives lump sum money under, ठीक है, मैंने बताया था किसके अनुसार देगा उसको मनी, अगर कोई पर्सन अपनी ड्यूटी को छोड़ना चाहता है, ठीक है, वो अनफिट है और अपना जॉब छोड़ना चाहता है, तो उसको जो भी पैसा दिया जाए किसके अनुसार दिया, डिसेबिलिटी कंपनसेशन के अनुसार, ठीक है। A person is found 27 medically unfit after a treatment owner shall provide any alternate employment, मतलब कोई पर्सन अगर ट्रीटमेंट के बाद भी अनफिट है तो ऑनर एजेंट और मैनेजर उससे तो कोई दूसरा जॉब देगा, ठीक है। कब देगा, तीन दिन बाद देगा, सात दिन बाद देगा, एक महीने बाद, मैंने बताया था क्या इमीडिएटली तुरंत देगा। राइट आंसर क्या है, सी, ठीक है। अब आगे बढ़ जाते हैं भैया लोग, आगे आप लोग देख ही लीजिएगा, कुछ है नहीं, अगर समझ में नहीं आए तो बता देना। जैसे का को डिस्कस करते हैं, according to which section certify surgeon employ appointed, कौन से सेक्शन के अनुसार मैंने बताया था, सर्टिफाई सर्जन सेक्शन 11। फिर no court certified trial on offence chief inspector with permission, ठीक है, राइट आंसर सेंट्रल गवर्नमेंट। तो फ्रेंड्स ठीक है, thank you for watching my YouTube video. कल मैं और लेके आऊँगा फ्रेंड्स, इसके ऊपर एमसीक्यू लेके आऊँगा, डिस्कस करेंगे बढ़िया, और इसको पूरा करेंगे पूरे टेन चैप्टर, और अच्छे से बताने की कोशिश करूँगा। तो thanks friend for watching my YouTube video. Video लंबा जरूर हो रहा है पर चीज़ें क्लियर होती जाएंगी।